हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूँ सुनीता कालरा और मेरे चैनल Sunita kalra Art में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे सूजी के गुलाबजामुन। ये बहुत ही आसानी से बन भी जाते हैं और थोड़ा मुश्किल भी है। सही मात्रा में अगर हम बनाएंगे, सारे सामान सही मात्रा में डालेंगे तो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही सही बनेंगे। सबसे पहले हम इसके लिए चाशनी बना लेंगे। एक ग्लास चीनी ले लेंगे और इसमें हम डेढ़ ग्लास पानी डालेंगे और तेज़ आंच पर दो चार इलायची इसमें कूट कर डाल देंगे। थोड़ा केसर के दाने डाल देंगे और थोड़ा food कलर। इसको तेज़ आंच पर हम चीनी को पिघलने देंगे, अच्छा सा उबाल आ जाए और एक दो मिनट इसमें अच्छा सा लिसलिसापन आ जाए, बस फिर हम गैस को बंद कर देंगे। हमारी चाशनी तैयार है और इसको ढककर रख देंगे। यदि हम डो को सही नहीं लगाएंगे तो गुलाब जामुन इस तरह से बिखर कर फट सकते हैं और इस तरह से बनेंगे। इसलिए हम सही मात्रा में उसका मिश्रण लेंगे तभी सही बनेंगे। एक कप सूजी को हम मिक्सर में पीस लेंगे, अच्छी तरह बारीक पीस लेंगे। और एक कप यदि हमने सूजी ली है, एक चम्मच हम देसी घी डालेंगे कढ़ाई में और दो कप दूध, डबल हम दूध लेंगे और धीमी आंच पर इसको थोड़ा-थोड़ा करके ये बारीक सूजी जो हमने करी है इसको थोड़ा-थोड़ा कर कर इसमें डालेंगे और इसको धीरे-धीरे करते हुए चला चला के इसको पका लेंगे। सूजी को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसको अच्छे से चलाते रहेंगे। आंच को धीमा ही रखेंगे। इसी तरह हम सारा सूजी इसमें डाल देंगे और इसको चला चला के इस तरह से हल्के हाथों से इस तरह से घुमाते रहेंगे और ये इस तरह से ये एक अच्छा सा इसमें से डो बनकर तैयार हो जाएगा। धीरे धीरे ये पक जाएगी सूजी इस तरह से। थोड़ा हमें लिक्विड ही रखना है, इसको बिल्कुल नहीं सुखाना है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर इसको इसी तरह से चला लेंगे। एक दो मिनट हम जब तक बर्तन गर्म है इसको हम चला लेंगे इस तरह से और इसको हम पाँच से दस मिनट के लिए ढककर रख देंगे।
दस मिनट के बाद हम इसमें थोड़ा सा हाथ पर देसी घी ले लेंगे और आधा कप मिल्क पाउडर, दोनों को अच्छी तरह मसल मसल कर इस तरह से डो बना लेंगे। और डो लगाने के बाद इसके छोटे छोटे इस तरह से बॉल बना लेंगे। सारे बॉल हम इस तरह से बना लेंगे और ऑयल को गर्म कर लेंगे। थोड़ा धीमी आंच रखेंगे और एक एक करते हुए हम इसमें बॉल डालेंगे। थोड़ी दूरी दूरी पर डालें, पास में डालेंगे तो वो फैलेंगे और फैल कर वो फूट सकते हैं। तो थोड़ा दूरी दूरी पर रखें और इसको जब एक तरफ थोड़ा सा कलर आ जाए तभी हिलाना है, नहीं तो पहले नहीं हिलाना, नहीं तो ये फूट सकते हैं। हल्के हाथों से इसको इस तरह से एक एक करते हुए टर्न करना है। इसी तरह हम सारे गुलाब जामुन को धीरे धीरे करते हुए अच्छे से इस तरह से कलर आने तक पका लेंगे। लीजिए, तैयार है सूजी के गुलाब जामुन। गर्मा गर्म गुलाब जामुन थोड़ी गुनगुनी चाशनी के अंदर हम डालेंगे। चाशनी थोड़ी गुनगुनी होनी चाहिए। और जैसे ही हम ये गुलाब जामुन चाशनी में डालेंगे और इसको हम ढककर रखेंगे, खुला नहीं छोड़ेंगे, इस तरह से हम ढक देंगे। और बाकी गुलाब जामुन भी हम इसी तरह से बना लेंगे। अच्छा सा कलर आने के बाद ही हम निकालेंगे और चाशनी में डालेंगे। सारे गुलाब जामुन हम इसी तरह से चाशनी में डाल देंगे और इसको एक से दो घंटे के लिए हम इस तरह थोड़ा चला लेंगे ताकि ये अच्छे से चाशनी को पी लेंगे। एक से दो घंटा हम इसको ढककर रखेंगे और उसके बाद हम चेक करेंगे। दो घंटे के बाद ये पूरी चाशनी पी चुके हैं। लीजिए, तैयार है सूजी के गुलाब जामुन। सर्व करते हैं। बहुत ही सॉफ्ट बने हैं और बहुत ही टेस्टी। आप एक बार ज़रूर बनाएं सूजी के गुलाब जामुन। मात्रा सही रखें तभी ये परफेक्ट बनते हैं। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा। चलिए इसको हम काट कर दिखा देते हैं एक गुलाब जामुन को। ये बहुत ही सॉफ्ट बना है, इसको हम कट करके दिखा देते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट है, इसको कट लगते ही ये इतना देखो मुंह में घुल जाने वाला, बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।